हाय गाइस, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं Buzz2day Tech. Guys, Windows 10 की लेटेस्ट वर्जन की iso image आप microsoft की वेबसाइट से कैसे download कर सकते हैं, ये ट्रिक आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही रेयर ट्रिक है और कब तक ये रहेगी कुछ नहीं पता, हो सकता है कुछ टाइम बाद हट जाए, लेकिन लेकिन आपका इसको जानना बहुत जरूरी है क्योंकि आप अगर windows 10 की genuine iso image जो भी लेटेस्ट वर्जन ढूंढ रहे हैं तो आप microsoft की वेबसाइट से ही download कर सकते हैं। कैसे, चलिए मैं आपको बताता हूं। यहाँ पे चलिए हम चलते हैं अपने Browser में, क्योंकि यहाँ ये ट्रिक मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि microsoft की वेबसाइट पे आपको डायरेक्ट download का लिंक नहीं मिलता है windows 10 की iso image को download करने का। तो यहाँ पे आप गूगल पे जाएंगे और डायरेक्ट लिखेंगे download Microsoft Windows 10 ISO image, आप ये लिख देंगे, ठीक है। Then आपके पास सबसे ऊपर जो लिंक आएगा वो microsoft डॉट कॉम की वेबसाइट का आएगा और हमें microsoft की वेबसाइट से ही चाहिए, किसी और वेबसाइट से नहीं चाहिए, ठीक है। हमें genuine product चाहिए। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे download Windows 10 disk image ISO file पे, ठीक है। इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये पेज ओपन होता है जहां पे आपको iso फाइल को download करने का ऑप्शन नहीं मिलता। आप देख सकते हैं यहाँ पे आ, अगर मैं अपडेट की बात करूं तो अपडेट now पे क्लिक करेंगे तो अभी जो हमारा करंट वर्जन है वो अपडेट हो जाएगा। और दूसरा यहाँ पे आपके पास windows 10 इंस्टॉलेशन मीडिया का टूल मिलता है यहाँ पे, जिसको आपको download करना होता है और रन करते हैं तो फिर आपको उस प्रोसेस से आप अपग्रेड कर सकते हैं या फिर यूएसबी वगैरह को आप बूटेबल बना सकते हैं। लेकिन हमें चाहिए यहाँ पे iso image, जिसका यहाँ पर कहीं पर भी कोई ऑप्शन नहीं मिलता हमें। तो यहाँ पे हम एक ट्रिक फॉलो करेंगे, ठीक है। वो ट्रिक क्या होगी, आपको इस पेज पे राइट क्लिक करना होगा और इंस्पेक्ट पे जाना होगा, ठीक है। गूगल क्रोम में भी यूज कर सकते हैं आप, microsoft एज में भी यूज कर सकते हैं, फायरफॉक्स में भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको इंस्पेक्ट में जाना होगा और इंस्पेक्ट में जाने के बाद आप यहाँ पे देखिए एक विंडो ओपन हो जाएगी राइट हैंड साइड में, जिसमें आपके पेज का जो सोर्स कोड है वो आपको नजर आएगा, ठीक है। आपको क्या करना है, यहाँ पर कुछ बटन ऊपर आ रहे हैं, आप देख सकते हैं एक सिलेक्ट एन एलिमेंट का बटन आ रहा है और एक टॉगल डिवाइस टूल बार आ रहा है। आपको टॉगल डिवाइस टूल बार पे क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपके पास कुछ डिवाइसेस के ऑप्शन आएंगे। आप इस ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे तो आपके पास रिस्पॉन्सिव, मोटो जी फोर मोबाइल की डिवाइस भी आएगी, आईपैड, आई प्रो वगैरह भी यहाँ पे आपके पास डिवाइस आएगी। तो आप यहाँ पे mobile device as well as iPad device में से कोई सी भी डिवाइस चूज कर सकते हैं। जैसे सपोज मैं आईपैड प्रो यहाँ पे चूज करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पेज का लेआउट है वो थोड़ा सा चेंज हो गया। इसी तरीके से सपोज मैं यहाँ पे आईपैड चूज करता हूँ तो आईपैड की स्क्रीन रेजोल्यूशन के हिसाब से यहाँ पे चेंज हो गया। तो यहाँ पर आप कोई सा भी चूज कर सकते हैं डिफॉल्ट के अलावा। Then यहाँ पर आपको क्या करना है, ये चूज करने के बाद आप देख सकते हैं अभी आपका पेज यहाँ पर एकदम सेम है, जैसा था वैसा का वैसा ही है, जस्ट यहाँ पे रेजोल्यूशन साइज चेंज हो गया। आपको यहाँ पे क्या करना है, रिफ्रेश बटन पे क्लिक करना है या फिर आप F5 दबा सकते हैं। तो मैं रिफ्रेश पे क्लिक करता हूं और ये पेज वापस से रीलोड होगा। ये रीलोड होते ही देखिए यहाँ पर आपके पास iso फाइल download करने का ऑप्शन आ रहा है। अब आप इस जो इंस्पेक्ट एलिमेंट वाला जो आपका विंडो है उसको आप क्लोज कर सकते हैं, जहाँ पे आपके पास सोर्स कोड नजर आ रहा है। मैंने इसको क्लोज कर दिया और अब आप इस पेज को देखिए, यहाँ पर आपके पास डायरेक्ट ऑप्शन आ रहा है। थोड़ा सा नीचे चलेंगे तो यहाँ पे सिलेक्ट एडिशन लिखा आ रहा है। सिलेक्ट एडिशन पे हम ड्रॉप डाउन पे क्लिक करते हैं। विंडोज 10 मई 2021 अपडेट के साथ यहाँ पे विंडोज 10 आप सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, जो कि अभी के लिए iso image की लेटेस्ट इमेज है, ठीक है। यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करेंगे। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपसे सिलेक्ट द product लैंग्वेज पूछ रहा है। आप जिस लैंग्वेज में जहां से बिलोंग करते हैं वो आप लैंग्वेज यहाँ से चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इंग्लिश यहाँ से चूज करता हूँ। देन आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन आ जाते हैं, 32 बिट एंड 64 बिट। तो आप जो कॉन्फ़िगरेशन यूज कर रहे हैं वो यूज करेंगे। जैसे सपोज मैं थर्टी, जैसे सपोज मैं 64 बिट यूज कर रहा हूँ तो मैं 64 बिट पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे जो मेरी iso image है वो download होना स्टार्ट हो गई है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ी देर बाद विद इन 10 टू 15 सेकेंड जो iso image है वो फैच होने के बाद यहाँ पे download होना स्टार्ट हो जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर one twenty four, one twenty seven M B, total जो साइज है वो 5.4 जीबी का है। आप में से कई लोग पूछते हैं कितने जीबी की होगी, तो अगर आप download करना चाहते हैं तो ऐसे download कर सकते हैं और ऐसे यहाँ पे download हो रही है। ये iso image download करके आप अपने सिस्टम में बूटेबल बना के यूज कर सकते हैं। एक्टिवेशन मेथड वगैरह मैंने आपको बता ही रखा है, तो आप वो प्रोसेस फॉलो कर सकते हैं। तो गाइज ये एक रेयर ट्रिक है जो काफी लोगों को पता नहीं होती कि microsoft की वेबसाइट से आप विंडोज 10 की iso image genuine कैसे download करें, ठीक है। तो आप genuine इमेज download करके अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं, जिससे वायरस एंड मालवेयर का खतरा आपके सिस्टम में ना रहे। तो गाइस ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन, आई होप कि आपको पसंद आई होगी। वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी ये मुझे जरूर बताइएगा कमेंट करके। चैनल Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलेंगे। आप वीडियो सेक्शन में जाएं और वीडियोस देखें, कुछ ना कुछ आपको नया डेफिनेटली मिलेगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।